आप सभी का स्वागत दिपाली आश्ट्रों में करते हूं और देखते हैं आज का दीन निकी 15 अपरेल 2021 कैसा जाने वाला है तो चलिए शुरुआत करते हैं मेश राशी वालों के साथ मेश राशी वालों अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए सामानिता रहेगा कुछ खास होता है चरावकार शेत्र में या पारिवारिक शेत्र में देखने को नहीं मिलेगा सामानिता जैसे चीज़ें चलती रहेंगी कुछ खास नेगटिविटी भी को नहीं मिलेगी मन भी आपका शान्त रहेगा इंडॉर्स या इंब्रेस कर पाएंगे नई वैल्यूज को नई विचार धाराओ को और तेजी के साथ आखमबल में विद्धी होते हुए आज के दिन देखेंगे साथी साथ लंबे समय से चल रही कोई बिमारी से भी ने जात मिलते हुए आज के दिन दिखाई देगी सो कुल मिला कि ये एक अच्छा चेंज है और आज से आपको एक नई स्थिर्था के शुरुआत समझ कर पॉसिटिव डिसीजन्स लेने चाहिए जो आपके और आपके परिवार के लिए स्थिर्था का सबब बन पाएं बात करते हैं विश्व राशी वालों के लिए विश्व राशी वालों अगर आज के दिन के मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए आर्थिक ग्रूप से या आर्थिक दृष्टिक उन्ट से काफी ज़ादा आपको प्रेशराइज करता हुआ जा सकता है खास दोर पे कुछ टफ डि आप रिव्यू कर चके हैं उसके बाद अगर आप एक ठोस रहने पर पहुंचते हैं तो यह परिस्ती यह वस्ता भी आपके टोटल कंट्रोल में आ जाएगी साथी साथ कारेशेत्र में जाफे के लिए आपके लिए कुछ न कुछ आप परिस्तिती को स्टॉंग या स्टॉं या वर्क लोड भी बढ़ता हुआ नजर आ सकता है पूरी सिच्वेशन को आप कंट्रोल में करने की कोशिश तो करेगे लेकिन अस्थिरता आपको जीवन के हर अवे न्यूज में देखने को मिल जाएगी च्यूंकि आप खुद ओर प्रेशराइज हैं और थिंकिंग कर रह आपके निरने पे ही बेसे हैं कि आज का दिन आप कैसे डिसाइड करते हैं और वो निरने अगर आप दिन के शुरुआत में पॉजिटिव आटिट्यूट के साथ आगे पढ़ते हैं तो सिच्वेशन चाहे जितनी भी टुफ हो आप उसको बहतरी तरीके से हैंडल करते दो आपके स्वास समंदी चिंताओं को बढ़ा सकता है खास तो अगर आप अलकी फुलकी सर्दी से या आपको और आ फीवर आ रहा है उससे जूज रहे हैं तो आप उसको अनिथा या लाइट ली ना ले उसको चीजों को आप रेगलर डॉक्टरी चेक-प राइक्षिन करा तो आप बैलन स्टेट ऑफ माइंड में भी रहेंगे इंटर्नल पीस भी रहेंगी चिंता भी आपकी कम होती नजर आएगी साथी साथ कुछ आपका ट्रावलिंग भी इंडिकेटेड है कारेशेतर के विस्तार के संदर में अगर आप ट्रावलिंग करते हैं तो आपको पहली चीज तो ड्राविंग स्लो करनी है दूसरी चीज रेगुलर एक डाइट को फॉलो करते हुए चलना है डाजिस्टिर सिस्टम को आपको कंट्रोल में लाने के लिए अगर आपको लगता है कि कोई दिक्कत आ रही है तो उसक आप जरूरत से जादा ओवर उक्यूपाइड बिजी रहे सकते हैं चीजों को शुडियूलिंग करने की कोशिश करेंगे लेकिन पीछ पीछ में आपकी अटेंशन डाइवर्ज होती नजर आएगी या रलेशन्शिप पॉइंट अपने आपको प्रेशराइस्ट फील करा प इस्थिता के साथ आगे बढ़िए डिस्सिप्लिन अप्रोच रखिए साथ ही साथ कटू शब्दों का प्रियोग ना करें आगकी परिस्तिती कारेश शेत्र में और पारिवारिक शेत्र में दोनों तरफ बैलन्स होती हुई नजर आ जाएगी साथ ही साथ निवेश करने से इस पहले सोच समझ कर किसी ऐसे वेक्तिव शेश से सला मशुरा करें जो जिसको इस फील्ड में एक्स्पिरेंस और तभी आगे बढ़ें बात करते हैं कने राशिवानों के लिए कने राशिवानों आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन सामानता जाएगा कुछ खास अगर आपकी स्थित्ता देखने को मिल जाएगी अगर आप चीजों को बहतरी इन बालंस बनाते हैं अपनी सिचुएशन को कंचोल करने के लिए अपनी परिस्थिती को और स्ट्रॉंगर बनाने के लिए कुछ लिखाई पड़ाई कुछ अड़िकेशन करते हैं ग्यान अगर आपके दोरा लियागा कोई भी अध्यां की डिसिजन आपके लिए काफीज अगर उन्ध डिशान अगर जा नाछी आ capital वाली की लिए तुलाराशन के लिए ट्राव लीए काँ आपके लिए भाली आपके लुआ काया था साल दो साल से भो भी का Neden स्पैज देन बह सी है नजर आएगी, मन शांत रहेगा, हेल्थ भी कंट्रोल्ड होगी, या बैलन स्टेट अफ माइंड में आएक कुल मिला के आज का दिन एक नई शुगुवात के लिए आपके लिए सर्वोत्ता माना जा सकता है, इसमें तो कोई दोरा संदर में सामाने रहेगा, कुछ खास स्ट्रेस लेने की जरूरत है नहीं क्योंकि चीज़ें आपने काभिल अतारीफ है कि बड़ी कट्छन परिश्ण से अपने अधीन लिए अपना कंट्रोल बनाया है इसी तरह से परिवारिक स्थिर्ता भी बनी हुई है कुछ खास उतार च कर आप अपने परिवारिक के वृद्र दम सदस्यों के स्वास के प्रती भी थोड़ा सा सचेत रहने की आज कि दिन जरूरत है बात करतें धनुराशी वालओ के लिए दरु राशी वालओंके लिए पूर्ण स्थिर्टा पूर्ण परिस्थिती पूर्ण स्टेबिलिटी अपने उपर कुछ काम करने की कोशिश कर रहे थे, चाहे वो आप अपना knowledge base बड़ा हैं, चाहे वो अध्यातम की तरफ प्रगती की बात करें, आतम बल में रुद्धी की बात करें, लाइस्टाइल चेंज करने की बात करें, वो सारी चीज़ें आप स्ट्रीम लाइन की सामने फजाय के लिए भी कम नहीं होगा बात करते हैं मकर राशिवारों के लिए थोड़ा सा स्थिर्था का अगर मैं देखू मौतावरन घर में रहें तो बैलन्स बनाने की जरूरत है चर्चड़े पन को, क्रोध को, अवसाद को कंट्रोल करने की जरूरत है चोटी-चोटी चीज़ों में रेस्लेस्नेस, तनाव लेने की जरूरत नहीं है खास तोर पे अगर पारिवारिक स्थिर्था की बात करों तो भाई बहन से आपका कोई कटू डिसकर्शन हो सकता है किसी ऐसे व्यक्ति विशेश को आपको नेगोशियेटर के हूप में लाना पड़ेगा जो व्रिजदम सदस्से परिवार का साबित हो सकता है इसी के द्वारा अगर अगर चलेंगे तो परिवार में स्थिर्था देखने को आपको मिल सकती है अगर खनाव सब्सक्ष मुष्वादिंगे तो आपको भारा थी सब्सक्रा सब्सक्रा ने के लिए जी बहुति खने को भीम्लिवन रेने को आपको आपको पहतर टरीके से सबस्तराओ करने हें तो आप परिस्तिती आंगे बढ़ेंगी रण लेने की सोच रहे हैं बहुत सालों से दो-तीन साल से अगर आप कोशिश कर रहे हैं कुछ नया करने की और रण लेने की और चीजों को अगर आप बैलन्स आउट नहीं कर पा रहे हैंगे आपको यह लगता है कि लोग का रीपेमेंट कैसे होगा तो आप वो रास्ता साजा होता हो और नजर आएगा तो पुल मिलाकर आर्थिक दृष्टिकोंट से अगर मैं देखूं तो परिस्तिती आपके लिए पास्टिक होने वाली है बस थोड़ा सा आपको रिव्यू करना है सारे आस्पेक्स जल्द बाजी में कोई भी ऐसा लीगल अगरीमेंट में नहीं जाना है एंटर नहीं होना है जो आपके लिए बाद में परिशानी का सबब बन सकता हो बात करते हैं मीन राशीवालों के लिए मीन राशीवालों आज का दिन आपके relationship point of view से काफी जादा लाबदायक से दोने वाला है परिवार में एक नई स्थिर्ता नई उर्जा का संचार कोई नई खुशकबरी कोई नई परिस्तिती नई विचारदारा साथ ही साथ आत्मबल में वृद्धी भी आज का दिन दे कर जा सकता है आप परिवार के साथ समय बिताएंगे तो आप अपने आपको बहतरीन तरीके से रेजुमिनेट भी कर पाएंगे परिवार के साथ अगर आप कंट्री से बाहर रहने की सोच गले हैं या अप अपना सीचेंज करने की सोच गले है तो भी आप कही नकहीं कालगर होते वे नजहराएंगी मन आपका स्ट्रॉंग रहेगा confidence level में एजाफा होगा सामाजिक प्रतिष्ठा में एजाफा होते हुए देखेंगे पराक्रम में भी बृद्धी होगी कारशेत्र में प्रोचसान आपको अपने आपर बॉसस से देखने को आज का दिन मिल जाएगा कुल मिलाकर आज का दिन आपके लिए positivity और नई विचार धारम को embrace करना और सब तरह से balance बंदे हुए आप देख सकते हैं इसी के साथ मुझे आगया दीजे मैं कल फिरा जरूंगे नमस्कार